नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में realme Narzo seventy versus realme twelve five G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Narzo seventy में छह दशमलव चार दो इंच जबकि twelve five G में छह दशमलव पाँच दो इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Narzo seventy में दो दशमलव नौ सात इंच जबकि twelve five G में तीन इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Narzo seventy में शून्य दशमलव तीन एक इंच जबकि twelve five G में शून्य दशमलव तीन इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो वेट दोनों फ़ोन का सेम ही एक सौ अठासी ग्राम्स वेट देखने को मिलता है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Narzo seventy में AMOLED जबकि twelve five G में I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही ट्वेंटी रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Narzo seventy में छह पॉइंट छह सात इंचेस जबकि twelve five G में छह पॉइंट सात दो इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही एक शून्य आठ शून्य एक्स दो हज़ार चार सौ पी एक्स एफ एच डी plus मिलता है। Screen to body ratio Narzo seventy में सतासी दशमलव तीन छः प्रतिशत जबकि twelve five G में छियासी दशमलव पाँच एक प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Narzo seventy में तीन सौ पचानवे पिक्सेल प्रति इंच जबकि twelve five G में तीन सौ बानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Narzo seventy में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है। और twelve five G की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Narzo seventy में दस डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और twelve five G की बात करें तो उसमें नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Narzo seventy में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और twelve five G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पाँच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U और रैम की जानकारी देखेंगे।
हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Narzo seventy में Mali G sixty eight M C four जबकि twelve five G में Mali G fifty seven M C दो मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Narzo seventy में MediaTek Dimensity seven thousand fifty और twelve five G में MediaTek Dimensity six thousand one hundred plus मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही टू ऑप्शन देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Narzo seventy में अप टू वन टेराबाइट जबकि twelve five G में अप टू टू टेराबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we fourteen देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Narzo seventy में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें twelve five G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो realme Narzo seventy में आठ फ़ायदे और सात नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें realme twelve five G की तो उसमें आठ फ़ायदे और आठ नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Narzo सत्तर आगे है, मेन कैमरा में twelve five G आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Narzo सत्तर आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Moto G zero four four G है, दूसरा Tecno Camon thirty five G है, तीसरा Realme twelve plus five G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y two hundred Pro five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।